आपका स्वागत है हमारे चैनल Glam Ayurveda की नई वीडियो में। भारत कई तरह के औषधियों और जड़ी बूटियों का देश है। उन्हीं में से एक है kaunch ke beej. संभव है कि कई लोगों ने पहले कभी kaunch ke beej के बारे में ज़्यादा नहीं सुना होगा। कौंच मस्तिष्क से संबंधित समस्या से लेकर पुरुष नपुंसकता तक की परेशानी से निजात दिला सकता है। kaunch ke beej पुरुषों के लिए वरदान से कम नहीं है। कौंच का बीज शारीरिक कमी एवं अन्य कारण से होने वाली बीमारियों से छुटकारा दिलाने के लिए kaunch ke beej बहुत फायदेमंद होते हैं। टेस्टोस्टेरोन का उत्पादन करता है। इससे पुरुषों की शारीरिक अक्षमता दूर होती है। इसे दूध के साथ लेना फायदेमंद होता है। kaunch ke beej के नियमित सेवन से थकान एवं शारीरिक कमजोरी दूर होती है। इससे बॉडी तंदुरुस्त बनती है। ये हार्मोन्स के बैलेंस को भी संतुलित रखता है। इससे तनाव भी कम होता है। इसमें डोपामाइन की बहुत अधिक मात्रा होती है। यह यौगिक पिट्यूटरी ग्रंथि को उत्तेजित करता है और स्वस्थ हार्मोन को पूरे जीवन तक बनाए रखता है। इससे बढ़ती उम्र का असर कम होता है। kaunch ke beej में प्रोटीन, हेल्दी फैट, फाइबर तत्व पाए जाते हैं जो मांसपेशियों के विकास में मदद करते हैं। इससे शरीर को एनर्जी भी मिलती है। kaunch ke beej तंत्रिका और संज्ञानात्मक गतिविधियों को नियंत्रित कर मस्तिष्क को स्वस्थ बनाता है। इससे अनिद्रा एवं तनाव कम होता है। चूंकि कौंच का बीज खाने से माइंड में खुशी देने वाला रसायन रिलीज होता है, इसलिए ये मूड को बेहतर बनाने का काम करता है। kaunch ke beej में मौजूद पोषक तत्व इम्यूनिटी को बढ़ाने में भी मदद करते हैं। इससे संक्रमण नहीं होता है। महिलाओं की तरह ही पुरुषों को भी इनफर्टिलिटी की परेशानी का सामना करना पड़ता है। इसका कारण मोटापा, धूम्रपान, शराब का सेवन, वो हार्मोनल बदलाव हो सकता है। वजह चाहे जो भी हो, लेकिन kaunch ke beej इस समस्या का उपचार हो सकते हैं। kaunch ke beej के फायदे की बात करें तो ये डायबिटीज के लिए भी लाभकारी हो सकता है। आज के वक्त में लोग मूड में बदलाव और एकाग्रता में कमी जैसी समस्याओं का सामना करते हैं। ये डिप्रेशन के लक्षण हो सकते हैं। ऐसे में वक्त रहते इस पर ध्यान देना जरूरी है। डिप्रेशन जैसी समस्या के लिए भी kaunch ke beej फायदेमंद हो सकते हैं। इसमें एकाग्रता में सुधार भी शामिल है। कई बार तनाव और चिंता के कारण लोगों का ध्यान जरूरी कामों में नहीं लगता है। ऐसे में kaunch ke beej एकाग्रता में कमी की समस्या को कुछ हद तक ठीक करने में सहायक हो सकते हैं। शरीर में या कमर में दर्द की समस्या हो तो रोजमर्रा के काम करना मुश्किल हो जाता है। वहीं बार बार दर्द निवारक दवाइयों का सेवन भी सही नहीं है। ऐसे में आयुर्वेदिक औषधियाँ और प्राकृतिक उपचार फायदेमंद साबित हो सकते हैं। कौंच भी ऐसी ही आयुर्वेदिक औषधियों में से एक है। मिर्गी तंत्रिका तंत्र से जुड़ी बीमारी है।
जिसमें मरीज को दौरे पड़ने लगते हैं। इसके कई कारण हो सकते हैं, जैसे कुछ खास दवाइयों के सेवन की वजह से, सिर पर कभी चोट लगने से, दिमागी बुखार होने से आदि। ऐसे में कौंच का सेवन इस बीमारी में मददगार साबित हो सकता है। कौंच में एंटी एपिलेप्टिक गुण मौजूद होते हैं, जिस कारण मिर्गी की समस्या या उसका असर कम हो सकता है। हालांकि इससे मिर्गी का प्रभाव या उसके लक्षण कम हो सकते हैं, लेकिन कौंच को मिर्गी का इलाज समझने की भूल न करें। इसके साथ ही अगर किसी प्रकार के दौरे के लिए कौंच देना चाहते हैं तो बेहतर है कि पहले दौरे पड़ने के कारण का पता लगाएं, उसके बाद डॉक्टरी सलाह के बाद ही kaunch ke beej दें। अगर वीडियो पसंद आई तो चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना न भूलें।